नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों RCB टीम से जुड़ी बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है, जहां पर उनके नए कप्तान का ऐलान हो चुका है। जी हां दोस्तों, RCB टीम ने आज के अपने अनबॉक्स इवेंट में नए कप्तान का ऐलान कर दिया है। तो RCB को नया कप्तान मिल गया है IPL 2022 के लिए। कौन है RCB टीम का नया कप्तान, इसके बारे में हम डिटेल में आगे सारी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो भाइयों, अगर आप भी RCB टीम के फ़ैन हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए। वहीं दोस्तों, हमारे चैनल पर नए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि ऐसे ही डेली अपडेट्स आप तक हमेशा पहुंचती रहे। ओनली RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, अगर उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो याद से ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ भी आपको RCB टीम से जुड़ी और cricket की हर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगातार मिलती रहेगी। तो भाइयों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाइए वहां पर उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर आपको सभी मैच का सटीक प्रेडिक्शन जानना है, चाहे टॉस हो या मैच हो या फिर सेशन हो, सभी जानकारी मिलेगी स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे। प्रिंस भाई इंडिया के नंबर एक cricket एनालिस्ट हैं, इनका प्रेडिक्शन एकदम सटीक रहता है। तो दोस्तों, इनका व्हाट्सएप नंबर और Telegram Channel का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फटाफट जाइए इनसे कांटेक्ट कीजिए।
दोस्तों, IPL 2022 के लिए 12 मार्च को RCB टीम कई बड़े फैसले लेने वाली थी, जिसमें से सबसे बड़ा फैसला था उनके नए कप्तान को लेकर। दोस्तों, नए कप्तान का यहां पर ऐलान हो चुका है। RCB ने faf duplesis के रूप में अपना नया कप्तान घोषित कर दिया है। डुप्लेसिस RCB टीम के लिए IPL 2022 में कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। जैसा कि हम सभी को पता है कि ऑक्शन 2022 से RCB टीम ने उन्हें अपने स्क्वाड में लेकर आया था, तब से ये कयास लगाए जा रहे थे शायद से डुप्लेसिस ही RCB के नए कप्तान बनेंगे। तो ऐसे में दोस्तों, RCB टीम ने ऑफिशियल रूप से ये अनाउंसमेंट कर दी है कि उनके नए कप्तान faf duplesis होने वाले हैं। वो कोहली को रिप्लेस करने वाले हैं। पिछले सीजन कोहली ने कप्तानी छोड़ दी थी, जिसके बाद इस बार जो है RCB टीम ने नया कप्तान घोषित कर दिया है। Faf duplesis RCB टीम के लिए ओपनिंग भी करेंगे और कप्तानी करते हुए भी दिखाई देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर RCB टीम को एक नया ओपनर मिल चुका है डुप्लेसिस और विराट कोहली के रूप में। इसके अलावा दोस्तों, टीम को नया कप्तान भी मिल गया है। अब किस्मत कैसे बदलती है टीम की, ये देखना भी दिलचस्प होने वाला है। हालांकि टीम जो है मेंटोर के रूप में भी डिविलियर्स को ला सकती है। इसके अलावा दोस्तों, टीम की जर्सी जो है वो पुमा की जर्सी होने वाली है IPL 2022 से, ऐसी अपडेट आ रही है। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये थी हमारी वीडियो RCB टीम के नए कप्तान को लेकर। आगे जो भी अपडेट होगी मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thanks for watching दोस्तों।